हेलो डियर फ्रेंट, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एडूशेशन में फ्रेंट मद्द प्रदेश कर्मचारी चैन मंडल भूपाल के द्वारा जो यहाँ पर मद्द प्रदेश सासन स्कूल सिच्चा विवाग तथा मद्द प्रदेश सासन जनजातिय कार विवाग के अंतरगत उच्च मादमिक सिच्चक के लिए पात्ता परिच्चा 2030 का आयोजन किया जाना है इसमें ओनलाइन आवेदन पत्र जो है यह आपके ओनलाइन आवेदन पत्र भढ़ने की प्रारम बतीती है वो 12 जनवरी 2030 से इसके अंतिम चिती 27 जनवरी 2030 रखी गई है इसके लिए जो संसोधन है यदि किसी भी प्रिकार की मिश्टेक होती है तो आप 12 जनवरी 2030 से लेके एक फरवरी 2030 तक इसके बीच में आप जो है संसोधन कर सकते है परिच्चा दिनान को बाज़ो दिन है वो 1 मार्च 2030 पुद्वार से प्रारम होके जो है इसकी परिच्चा कई सिप्टों में होगी कई दिनों तक जो है परिच्चा जो है ये इसकी चलेगी इसके लिए जो सुल्क है जो अनारच्चित अब्यर्थियों के लिए प्रेंट बता दें जो MP के मूल लिवासी नहीं है अधर इस्टेट से फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं वो भी चाहे किसी भी कैटागरी से है ये आप अधर इस्टेट से है और किसी भी कैटागरी से है तो आप जो है जो अनारच्चित में वहाँ पर जाएंगे आपको पूचे जन जाती अन फिषडावारी निसक्त जन अन भेर्थी जो केवल के मूल लिवासी है मध्यप्रदेश की उनसे 300 रुपए प्रत्ती प्रश्न पत्त जो है वो सुल्क जमा करना होगा इसके साथ साथ ऑनलाइन आवेदन किसों के माध्यम से इनसे पोर्टल का सुल्क वो साथ रुपए दे होगा और यहाँ पर इसके अत्रिक्त रजिस्टर्ट सिटीजन यूजर के माध्यम से लॉग इन कर फॉर्म भरने के पर जो है पोर्टल सुल्क जो है वो बीस रुपए दे होगा तो यह सुल्क जो है इसी में एड होंगे तो इस चीज का आप ध्यान मध्य प्रदेश सासन स्कूल सिट्चा विभाग के यहाँ पर पत्र किरम संक्या जो है भोपाल दिनाग 3.1.2023 के अनुसार सिट्चा विभाग इस तर पर विभागी कारवाई है तो विभागी सुल्क बादवारा बुड़ द्वारा प्राप्त किया जाकर इस रासी का किया जाएगा तो इसलिए यह वाला सुल्क जो है वो आपको दे होगा परिच्छा दिनाग बाद दिन जो है एक मार्च 2030 बुद्वार से प्रारम हो जाएगी और परिच्छा जो है बूद दो पालियों में होगी प्राता पालि साथ से आठ वजे तक जो है अभ्यरतियों का रिपोर्टिंग का समय रहेगा और इसके लिए आपका जो है महत पूर्ट दिसा निर्देश पढ़ने के लिए आपको आठ पजास से नो बजे यानि कि आपको टोटल ली जो है दस मिनट दिये जाएगे उत्तर अंकित करने का जो समय है नो से जो है साड़े ग्यारा यानि क धाई गंटे जो है आपको इसके लिए मिलेंगे इसी प्रकार से दोतिय पाली होगी वो तो फैर वारा से एक बजे तक इसका रिपोर्टिंग समय दस मिनट आपको जो है ये दिये जाएगे और धाई गंटे जो है आपके दो से साड़े चार तक की परिच्छा जो है वो करएगे यहां पर अब्यरति का आधार पंगयन अनिवार है और एदि आपका आधार में किसी भी परिकार की प्रोबलम है तो आप फॉर में अप्लाइद नहीं कर पाएंगे आपका आधार का पंगयन अनिवार है उसरे बैरिफाई होना जरूरी है इसके साथ साथ बोर में एहर होने के लिए नियूंतम अंकों का प्रतिस्त जो है वो उच्छ मादमिक सिच्छक के लिए आपको अंसुच जाती जन जाती अन पिछड़ा बर्ग दिभ्यांग जन आर्थिक रूप से कमजोर वर्क हैं और MP के मूल निवासी है तो आप 50% यदि आप अन केटागरी से है और अधर इस्टेट से है तो आपको 60% अंक लाने पर ही आप इसके लिए जो है क्वालिफाई होंगे इसके लिए जो है आप प्राप्तांग पाके जो है नियूंतम प्राप्तांग आपको इतना प्राप्त करना है यह चीज भी आप जो है समझ लें एक बार सिच्छक पात्ता परिच्छा की जो बैता है वो आजीवन रहेगी बस 2018 इसके बाद IOJ सिच्छक पात्ता परिच्छा के लिए आजीवन बैता लागू होगी अथार्थ वस 2018 तो इसके बाद आयो जे सचक पात्ता परिच्छा में एहर अब्यर्थियों को पुन्हा पात्ता परिच्छा में समलित होने की आवश्यक्ता नहीं है यदि मतलब आप चाहे तो दे सकते हैं लेकिन आपका जो certificate है वो आजीवन वैलिड हो जाएगा आप जो है यदि अच्छे अंक प्राप करते हैं तो आपको जो है इससे ज़रूरी नहीं है कि आप बारवार दें तो आपका ये confusion नहीं रहेगा कि इस certificate कितनी यर्थक मान होगा वो आपका आजीवन है तो ये चीज भी यहाँ पर आपकी clear की गई है ऐसे अब्यर्थी जो अनसुचित जाती अनसुचित जनजाती अनपिश्णाबर्ग आर्थिक रूप से कमजोर प्रवर्वर्ग अत्वा देव्यांग ये अंसरेडिक हैं किन्तु उनके पास मद्द प्रदेश के सच्छम अधकारी द्वारा जारी बैद प्रमारपत नहीं ह तो ऐसे सभी कंडिडेट जो नियुनतम अहर अंक हैं इसके लिए आप जो है अनारचित प्रवर्ग के अब्यर्थियों में मान होंगे आपको जो है छूट नहीं मिलेगी तो इसके लिए आपको बैद प्रमारपत लगाने की जरूरत है इसलिए आपको पहले से प्रमारपत जो है आपके पास होना जरूरी है तभी आप इसके लिए योग होंगे आपको इसका जो है लाव दिया जाएगा सिचक पाता परिच्छा में भाग लेने हुए तो अब व्यर्थियों को एक जनवरी दो हजार तेस को 21 वर्ष की आयू पूर करना जो है जरूरी है तभी आप इसके लिए एपलाई कर सकते हैं और यहाँ पर देखते हैं जो भी महतपूर चीज़े है उन सारी चीजों को देख लेते हैं जो आपकी मूल्यांकन पद्दती है तो वो क्या रहेगी तो प्रिश्णिकी सरनचना जो है यह त्रोटी प्रिश्णिक के लिए है कि यदि आप जो है अंक बदले जाते हैं तो उसके लिए है यहाँ पर और यह आप जो मूल्यांकन पद्दती एक बार दीख लीजिए बिभागी नियमों को अनुसार प्रती प्रिश्ण जो है एक अंका होगा रडात्मक मूल्यांकन होगा प्रती चार प्रिश्णों के गलत उत्तर पर एक अंक काटा जाएगा तो निगेटिव मार्किंग है आपके एक्जाम में बन अपर फोर की तो इस शीज का भी आपको जो है बिशेश ध्यान रखना है यदि आप चार कुशिन गलत करते हैं तो आपका एक नंबर काटा जाएगा आगे दिखते हैं महितपूर जो चीज ओनलाइन आवेदन पत्र के साथ अबेर्थियों को कलर, फोटो, हस्ताचर एवं स्वयम की हस्तिलिपी को परप्रत प्रारूप एक के नुसार स्केन करकर सरलंगन करना होगा तो इस चीज का विसेश धियान रखें ओनलाइन आवेदन पत्र में आवेदक को जर्मतिति के प् यह सूची है वो स्केन करवा कर सरलंगन करना होगा, और अनको आपको जाती प्रमान पत्र के साथ अब्यर्थिकिक्वा कलर फोटो, हस्ताचर एवं स्वयम की आश्तिलिपी को, प्रपत्र में बस्तार प्रारूप जीरो बन अंस्ति बैखन ли हूच सूचिक्य इंड़र्ध क लिए परोटर भार पनुसार इसकर कराकर सनलंग्ड करना होगा जिसमें फोटो उपरी भाग में तसला हस्ताचर नीचे के भाग में होगे Music international बत्ता एवं प्रश्टवाग जो बैग्राउंड है वो सफेद होना चाहिए पोले राइड फोटोग्राफ मान नहीं होगा अब्यर्थियों का फोटोग्राफ सामने से खीचा हुआ हो जिसमें अब्यर्थि के दोनों कान भी इस पश्ट दिखाई दे रहे हो तो इन चीजों क जो है ध्यान रखना है फोटोग्राफ जो है वो तीन माहा से अधिक पुराना नहीं होना चाहिए फोटोग्राफ पर खिचवाने की दिनागवा आवेदन के नाम का इस पश्ट उलेक होना चाहिए यह था संभाव अब्यर्थियों द्वारा आवेदन पत्र में जैसा फोट से कॉलम करके अपना फोटो बनवाए और जो बेक्ग्राउंड होगा वो इसका जो है भाइट बेक्ग्राउंड के अंदर ही अपना फोटो बनवाए तो इस शीच का आपको बिशेश धियान रखना है तो फ्रेंट जो भी महतपूर अपडेर थी वो मैंने आपको यहां बत